तो बड़ी खबर ये, Teesta Setalvad इस वक्त सांताक्रूज अस्पताल थाने में है, माफ कीजिएगा, और उनसे पूछताछ की जा रही है। अब उनको गुजरात लाया जाएगा। हमारे साथ गोपी लगातार बने हुए हैं। आ, मुश्किलें Teesta Setalvad की बढ़ गई हैं और मुश्किलें क्यों बढ़ी हैं इसके पीछे आपको ये समझना जरूरी है। दरअसल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर यह इल्जाम लगाया गया था और एसआईटी बैठी थी 2002 गुजरात दंगों पर सुप्रीम कोर्ट का रुख किया गया था और एसआईटी के द्वारा क्लीन चिट उनको मिली थी, लेकिन जाकिया जाफरी की याचिका को खारिज कर दिया गया और साथ ही साथ तल्ख टिप्पणी भी की गई। उसी मामले में Teesta Setalvad को एप्लीकेंट थी। अब फैसले के अगले दिन यानी कि आज ATS की टीम Teesta Setalvad के घर पर पहुंची है और आपको बता दें कि गुजरात दंगों में सीतलवाड़ की भूमिका पर सुप्रीम कोर्ट ने और जांच की जरूरत बताई और जांच की आवश्यकता बताई। कोर्ट ने अपने फैसले में कहा कि जितने लोग कानून से खिलवाड़ कर रहे हैं उनके खिलाफ भी कार्रवाई की जानी चाहिए और यही वजह है कि अब ATS कार्रवाई कर रहे हैं, उनको गिरफ्तार कर लिया गया है। गुजरात दंगों पर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा गठित एसआईटी में प्रधानमंत्री मोदी समेत 55 नेताओं को, अधिकारियों को क्लीन चिट मिल गई थी और इस एसआईटी में सुप्रीम कोर्ट की निगरानी में हुई गुजरात का कोई भी अधिकारी शामिल नहीं था, लेकिन उस क्लीन चिट के खिलाफ जाकिया जाफरी, Teesta Setalvad ये सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए। अब शुक्रवार को सुप्रीम कोर्ट ने यह कहते हुए इस याचिका को खारिज कर दिया कि कानून का दुरुपयोग करना ठीक नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने एसआईटी जांच की तारीफ की और तल्ख टिप्पणी करते हुए कहा कि जितने लोग कानून से खिलवाड़ करते हैं उनके खिलाफ एक्शन लिया जाना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने Teesta Setalvad का नाम भी लिया और कहा कि सीतलवाड़ के खिलाफ और जांच की जरूरत है और यह और जांच अब शुरू हो गई है। ATS Setalvad के घर पर पहुंची, मुंबई में उनका एक घर है और अब उनको जो है था सांताक्रूज थाने ले आया गया है और यहां से बताया जा रहा है कि उनको गुजरात लाया जाएगा। कैसे लाया जाएगा, फ्लाइट से लाया जाएगा या किसी दूसरे माध्यम से, अभी क्लियर नहीं, लेकिन उनको अब गुजरात ले जाया जाएगा जहां पर उनसे पूछताछ होगी। दरअसल सीतलवाड़ का एनजीओ है जो पूरे केस में 2002 के गुजरात दंगों के केस में पूरी तरह से सक्रिय था, एक्टिव था। और गृह मंत्री अमित शाह ने भी आज एक इंटरव्यू दिया और उस इंटरव्यू में उन्होंने इसका जिक्र किया कि एक स्टिंग ऑपरेशन था, उसका जिक्र गृह मंत्री ने किया और कहा कि अदालत ने उसे भी खारिज कर दिया। और उन्होंने कहा कि एनजीओ से लेकर राजनीतिक जमात ने नरेंद्र मोदी को बदनाम करने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ी, कोई कोर कसर नहीं छोड़े गए। और सुप्रीम कोर्ट की ये तल्ख टिप्पणियां। अब आप ये भी जानना चाह रहे होंगे कि ये Teesta Setalvad कौन है। दरअसल वो एक सामाजिक कार्यकर्ता और पत्रकार है और citizen for justice and peace या सीजेपी नामक संगठन की वो सचिव भी हैं।
अब ये संगठन साल 2002 में गुजरात में सांप्रदायिक दंगे के पीड़ितों के लिए न्याय लड़ने के लिए स्थापित किया गया था। अब सीजेपी की ये सह याचिकाकर्ता भी, को एप्लीकेंट भी हैं। जो फर्स्ट एप्लीकेंट है वो तो जाकिया जाफरी हैं, लेकिन ये सह याचिकाकर्ता है। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और बासठ अन्य सरकारी अधिकारियों के साल 2002 के गुजरात दंगों में आरोप लगाए इन्होंने कि उनकी सहभागिता थी और आपराधिक मुकदमे की वो पहले ही मांग कर चुके हैं। अब लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने याचिका खारिज कर दी, एसआईटी की रिपोर्ट को सही बताया और तारीफ की बकायदा। लेकिन अब इल्जाम यह है कि तीस्ता सीतलवाड़ ने जानबूझकर ये छवि खराब करने की कोशिश की, बदनाम करने की कोशिश की और सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणी से भी यह स्पष्ट होता है कि जिसमें बाकायदा नाम लेकर कहा गया, सुप्रीम कोर्ट ने तीस्ता सीतलवाड़ का नाम लिया और कहा कि सीतलवाड़ के खिलाफ और जांच की जरूरत है और जांच की बात सुप्रीम कोर्ट ने कही है। शुक्रवार को सुप्रीम कोर्ट ने याचिका को खारिज करते हुए कहा कि कानून का दुरुपयोग करना ठीक नहीं, यानी कि तीस्ता सीतलवाड़ ने कानून का दुरुपयोग किया। अब किस इरादे से किया, कौन कौन और पीछे था, सरीखे तमाम सवालों के जवाब अब तीस्ता सीतलवाड़ को देने होंगे। तो वक्त का पहिया घुमा है। तीस्ता सीतलवाड़ जो लगातार एक्टिव थी 2002 से लेकर, आपने इनके कई बयान मीडिया में पढ़े होंगे, ये मुखर होकर बोलती थी और सामाजिक कार्यकर्ता ये खुद को कहती तो थी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणी बहुत कुछ दर्शाती है कि जो एनजीओ बनाया गया उस एनजीओ का मकसद क्या था, कैसे इमेज को डैमेज करने की कोशिश हुई और काफी हद तक कामयाबी हुई, क्योंकि इतने लंबे समय तक, कई दश, दो दशकों का ही समय होने चला और इतने समय तक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर लगातार कीचड़ उछालते रहे, सवाल उठाते रहे। लेकिन अब तीस्ता सीतलवाड़ का नाम सुप्रीम कोर्ट ने लेते हुए कहा कि उनके खिलाफ तो और जांच की आवश्यकता है क्योंकि कानून का दुरुपयोग किया गया है और जो ठीक नहीं है, सुप्रीम कोर्ट ने कहा। और बाकायदा सुप्रीम कोर्ट ने एसआईटी की जांच की तारीफ की, कहा जितने लोग अब कानून से खिलवाड़ करते हैं उनके खिलाफ एक्शन तो लिया जाना चाहिए। ये बजाय कि अहमदाबाद एटीएस पहुंच गई तीस्ता सीतलवाड़ के घर पर, उनको सांता क्रूज थाने में लाया गया है, यहां से उनको अब अहमदाबाद ले जाया जाएगा, जहां पर अब आगे की कार्यवाही, आगे की जो कार्रवाई है वो होगी। तो गुजरात दंगों पर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा एसआईटी गठित की गई थी। प्रधानमंत्री मोदी समेत 55 राजनेताओं को अधिकारियों ने क्लीन चिट दी। एसआईटी ने तब तो मुख्यमंत्री थे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, उनसे कई घंटों की पूछताछ की थी। कई घंटों घंटों की पूछताछ के बाद जांच लंबी चली और उस वक्त केंद्र में यू, जो है यूपीए की सरकार थी, यानी कांग्रेस की सरकार थी, और राज्य में बीजेपी की सरकार थी, मुख्यमंत्री थे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। गुजरात में दंगे हुए और दंगों के पीछे का जो कारण देते हैं वो ये कि एस सिक्स बोगी में जो कार सेवक थे उनको जला दिया गया। आज गृहमंत्री अमित शाह ने भी उसका जिक्र किया। कल जब प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी रविशंकर प्रसाद ने, उन्होंने भी कहा था।
उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने वही बात की थी और इसी खबर पर हमारे साथ लगातार हमारे संवाददाता गोपी जुड़ी हुई हैं। गोपी, यानी कि तीस्ता सीतलवाड़ ने एनजीओ स्थापित की, लेकिन मकसद ये था कि कैसे डैमेज हो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की छवि, राज्य की बीजेपी सरकार की छवि को डैमेज करने का प्रयास था। यानी कि क्या ये माना जाए कि वो राजनेताओं के हाथों में खेल रही थी और एनजीओ के नाम से पूरा का पूरी राजनीति चल रही थी?
कहीं ना कहीं इस पे राजनीति हो रही थी, ये ये तो कह पा सकते हैं, लेकिन जिस तरीके से, क्योंकि कई सारे ऐसे मामले थे गुजरात के और उस वक्त करीब आठ जैसे मामले थे जिसमें गुजरात का नरोड़ा पाटिया दंगा हो या नरोड़ा गांव का दंगा हो, ओड गांव का दंगा हो या फिर जिस तरीके से लुनावड़ा में हुआ हत्याकांड हो, कहीं ना कहीं Teesta Setalvad जो है वो एक उस वक्त 2002 का अगर मैं 2002 की अगर मैं बात करूं तो उस वक्त Teesta Setalvad इन दंगों में जो विक्टिम्स थे उनके लिए मसीहा बनकर आई थी। हर कोई उनके साथ जुड़ा हुआ था, जो विक्टिम्स थे वो ज्यादा से ज्यादा लोग तीस्ता के साथ जुड़ रहे थे और कहीं ना कहीं तीस्ता का जो एनजीओ था उसके जरिए जो फंड आ रहे थे उनके जरिए इनके इनका घर और ये सारी चीजें बनाने का काम भी चल रहा था। लेकिन जब सवाल आया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की भूमिका का, तो खुद Teesta Setalvad इस पूरे मामले में जाकिया साथ जाफरी के साथ को कंप्लेनेंट बनी थी और इस पूरे मामले में क्योंकि कहीं ना कहीं जो भूमिका थी, दंगे हुए थे और दंगों के वक्त कई सारे ऐसे स्टिंग ऑपरेशन भी हुए थे कि जिसका जिक्र आज गृह मंत्री अमित शाह के जरिए किया गया। तो ये सारी चीजें जो है उसको अगर कुल मिला के देखा जाए तो कहीं ना कहीं जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने जाकिया जाफरी के इस रिपोर्ट को, एसआईटी के इस रिपोर्ट को पढ़ने के बाद कहा है, उसमें यही लग रहा है कि एक पूरा पॉलिटिकल मोटिव के साथ जो कानूनी प्रक्रिया थी उसके साथ खिलवाड़ करने की कोशिश जो है वो Teesta Setalvad कर रही थी। ये सुप्रीम कोर्ट के रिपोर्ट में सामने आया है।